नमस्कार दोस्तों, एजुकेशन फॉर सीपी के चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके बीच में बिजली विभाग सहायक द्वितीय भर्ती से संबंधित काउंसलिंग के बाद आज की सबसे बड़ी न्यूज़ लेकर आया हूं। कितने अभ्यर्थी अनुपस्थित रहे हैं, आपको पूरी जानकारी ऑफिशियल दी जाएगी। यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर ले। अब देखते हैं पूरी ऑफिशियल न्यूज़। ये देखिए दोस्तों, आज की बड़ी ऑफिशियल न्यूज़ है। काउंसलिंग के बाद 135 सहायक द्वितीय पद स्थापित, यानी काउंसलिंग के बाद में 135 अभ्यर्थियों को है वो पद स्थापित कर दिया गया है। आज की बड़ी अजमेर से ये न्यूज़ आई है। पूरी आगे न्यूज़ देखते हैं। विद्युत वितरण निगम में सहायक द्वितीय के पदों पर भर्ती के लिए उत्तीर्ण हुए चार सौ चार, यानी अजमेर डिस्कॉम में चार सौ चार अभ्यर्थी है वहाँ पर उत्तीर्ण किए गए थे। अभ्यर्थियों की काउंसलिंग कर उनके द्वारा चुने गए स्थानों पर उनको पद स्थापित कर दिया गया है। यानी अभ्यर्थियों के द्वारा जो स्थान चुना गया था उनके स्थान पर उनको पद स्थापित कर दिया गया है, यानी उनको जगह दे दी गई है। आगे देखते हैं, प्रबंध प्रबंध निदेशक ने बताया कि गुरुवार को 135 अभ्यर्थियों को काउंसलिंग के लिए बुलाया गया था। यानी अजमेर के अंदर गुरुवार को 135 अभ्यर्थियों को बुलाया गया था, जिनमें से 130 अभ्यर्थियों ने पद स्थापित हेतु स्थान चुने थे। यानी उनमें से क्या है, पाँच अभ्यर्थी है अनुपस्थित रहे थे और 135 में से 130 वहां पर उपस्थित रहे थे। आइए आज की सबसे बड़ी न्यूज़ है और ये वेटिंग लिस्ट वालों के लिए बहुत ही फायदा होगा। यदि काउंसलिंग के अंदर कम विद्यार्थी उपस्थित रहते हैं तो उनको वेटिंग का चांस है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। आगे देखते हैं, इन अभ्यर्थियों इन अभ्यर्थियों को उनके चुने गए स्थानों पर पदस्थ किया गया है। अनुपस्थित रहे शेष पांच अभ्यर्थियों को रिक्त रहे पदों पर पदस्थापित किया जाएगा। यानी पांच अभ्यर्थी जो अनुपस्थित रहे उनको आगे के लिए बुलाया जाएगा। यदि नहीं आते हैं तो वेटिंग वेटिंग के लिए खाली रह जाएगी। भाटी ने बताया कि इकतीस अक्टूबर को की गई काउंसलिंग के लिए एक सौ चौंतीस अभ्यर्थियों को बुलाया गया था, जिनमें से सत्ताईस अभ्यर्थी अनुपस्थित रहे थे। मतलब जो व्यक्ति अक्टूबर को बोलेगा जिसमें से ये एक सौ सत्ताईस गलत लिखेगा, यहाँ पर सत्ताईस अभ्यर्थी अनुपस्थित रहे थे। इसी प्रकार शनिवार को भी एक सौ पैंतीस अभ्यर्थियों को काउंसलिंग के लिए बुलाए गए हैं। यानी सभी डिस्कॉमों से यही न्यूज़ मिल रही है कि वहाँ पर भी पांच अभ्यर्थी हैं अनुपस्थित रह रहे हैं। तो वेटिंग लिस्ट के जो भी अभ्यर्थी इंतजार कर रहे हैं उनका चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते बढ़ने वाला है। और भी आज भी काफ़ी डिस्कॉमों की काउंसलिंग या जोधपुर की तो कल पूरी हो गई है, वहाँ पर सभी अभ्यर्थियों की जो पदस्थापन है वो पूरा हो गया है और वहाँ पर भी काफ़ी अभ्यर्थी है अनुपस्थित रहे थे। ये आज की सबसे बड़ी न्यूज़ थी। काउंसलिंग के बाद एक सौ पैंतीस जो सहायक देते भर्ती है बिजली विभाग की, उनके जो पद स्थापन है उनको कर दिए गए हैं, जगह उनको दे दी गई है। आज की सबसे बड़ी न्यूज़ थी। यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर ले और ये वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।